हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको लेस में Foam Button लगाने का एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने गले को बहुत ही अच्छी लुक दे सकते हैं। तो उसे किस तरीके से हम लगाएंगे और कैसे हम Foam Button बनाएंगे तो ये आपको मैं बताता हूँ। तो सबसे पहले देख लीजिए हमारा फ्रंट है और ये है हमारी लेस, इसको मैं अभी अलग कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए हम इस कलर के Foam Button बनाएंगे, ठीक है। अगर आपके पास कपड़ा हो ज़्यादा तो आप इसको भी ले सकते हैं। जैसे कि अब देखिए Foam Button बनाने के लिए हमें क्या करना है, हम इसको ऐसे कटिंग कर लेते हैं। मैं बिल्कुल सिंपल में बनाता हूँ, आप चाहे तो यहाँ रुई यानी कि कॉटन का भी यूज़ कर सकते हैं। और इस तरीके से ऐसे कटिंग करेंगे और ये पट्टी को हमने कटिंग कर लिया। अब इसको देखिए ऐसे ऐसे करके फोल्ड कर लेना है आपको। फोल्ड करने के बाद इसको आराम आराम से ऐसे फोल्ड करते रहें और ये गोल गोल आकार में इस तरीके से दोस्तों हो जाएगी, ठीक है। इसको हम ऐसे कपड़े में लगाएंगे और लगाने के बाद देखिए इस तरीके से। अब मैं यहाँ पे धागा ले लेता हूँ, तो ये मेरे सुई में धागा, मैं इसी को यूज़ कर लेता हूँ। देखिए अलग कलर का मैं धागा ले रहा हूँ जिसकी मदद से आप जो है ये देखिए धागा अलग कलर का है, आप देख पाएंगे कहाँ पे मैं धागे को लपेट रहा हूँ। तो इस तरीके से धागे को हम ऐसे रखेंगे पहले और इसको एक बराबर ऐसे करेंगे। अभी देखिए आपकी गोलाई नहीं है Foam Button में, लेकिन अब देखिए जब हम इसको ऐसे करेंगे तो देखिए यहाँ पे एक गोलाई आ जाएगी इस तरीके की, ठीक है। तो ये तो मैंने अभी पतला बनाया है, आप चाहें तो यहाँ मोटा भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक पतला बना के दिखा रहा हूँ, लेकिन जो हम लगा के आपको दिखाएंगे वो मोटा लगा के दिखाऊंगा। इसके बाद हम इसको यहाँ पे कटिंग कर लेंगे। तो इस तरीके से आपको Foam Button तैयार करना है। ये पतला है, अब यहाँ पे मोटे मोटे Foam Button कम से कम सात आठ हम इसको तैयार कर लेते हैं। फिर लेस में और Foam Button को कैसे अटैच करेंगे वो तरीका आपको बताते हैं। तो देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पे Foam Button इतने मोटे मोटे बना लिए और देखिए मैंने अलग कलर के धागे से बनाए हैं और मैंने ना यहीं पे लपेटा है, ठीक है। ये नहीं कि आप पूरा ले जाएं, क्योंकि अगर पूरा ले जाओगे तो गांठ बन जाती है। इस तरीके से यहीं के यहीं लपेटें, ठीक है। आप देख सकते हैं धागे को। अब ये हमने इतने बना लिए, इसको हम अलग रखेंगे। अब सबसे पहले हम एक कपड़ा लेंगे, जो हमारा फ्रंट वाला कपड़ा है, मान लीजिए प्लेन हो, प्रिंटेड हो, कोई भी एक कपड़ा ले लें। अब यहाँ पे आपको अपने गले का डीप नापना है। जैसे हम तिरछे में गला नापते हैं, जैसे गले का डीप है सेवन इंच यानी कि सात इंच, सात इंच हमारा गले का डीप है, लेकिन जो हम कटिंग करेंगे, ठीक है, तो हम करेंगे साढ़े सात, तो गला हमारा यहाँ पर आएगा, ठीक है, गला हमारा यहाँ पर आएगा। तो यहाँ से ही मैं आपको बताऊँगा कि यहाँ से आपको कैसे लेना है। गला हमारा तैयार साढ़े सात यहाँ पे हो गया। अब इसके नीचे आपको कितना लेना है वो चीज़ का निशान लगा लें। मैं इसके नीचे लेने वाला हूँ तकरीबन नौ इंच, नौ साढ़े नौ, जैसा भी आपको लगे दस ले लेते हैं। मैं दस पे निशान लगा लिया। अब देखिए यहाँ पे हमारा गला आएगा, तो सबसे पहले हमें जो पट्टी लगानी है इसके ऊपर, ठीक है, तकरीबन एक इंच से पौने इंच ऊपर कर लें और इसके बराबर से ऐसे करके हमें लेस लगानी है, इक्वल बिल्कुल सेंटर मिला के। जब हम यहाँ पर आ जाएंगे तो इस जगह पर हम इस लेस को ऐसे करेंगे, देखिए दोस्तों ऐसे बनाएंगे इक्वल, ऐसे बनाने के बाद अब जब लेस को हम ऐसे घुमाएंगे, ये तावीज़ सी जब बनेगी लेस की, ठीक है, ये तावीज़ हमारा बनेगा। अब दोस्तों यहीं पे ही हम अपने इस Foam Button को अटैच करते जाएंगे और इसको लगाते जाएंगे। लेकिन ये Foam Button कैसे लगेंगे मैं आपको बताना चाहूँगा। इसके लिए हम सिंगल बूट का यूज़ करेंगे। तो चलिए दोस्तों हम आपको ये लगा के दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों ये लेस है, ये हमारे गले का निशान, इससे हमने एक इंच ऊपर लिया और यहाँ पे हम जो है सिलाई लगाते हैं। देखिए इस तरीके से हम सिलाई लगा रहे हैं। आप चाहे तो इस जगह पर आप डबल बूट भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं सिंगल बूट ही लगाऊंगा क्योंकि उस जगह पर जहाँ Foam Button लगाएंगे वहाँ सिंगल बूट की ज़रूरत है और इस हाथ वाला हमें सिंगल बूट चाहिए। तो देखिए इस तरीके से हमें लगाना है। तो देखिए ऐसे हमें लगाना है। अब जब यहाँ पे हमारा निशान आ गया, इस जगह पे हमें बनाना है तावीज़। आप देखिए अपने हिसाब से बना सकते हैं, ऊपर नीचे कहीं भी कर सकते हैं, बिल्कुल ऐसे रखना है आपको। ये मैंने ऐसे बिल्कुल सीधा रख लिया लेस को और यहाँ पे हम लगा देते हैं सिलाई। सिलाई लगाने के बाद इतने हिस्से को भी देखिए हम ऐसे ही फोल्ड करेंगे और जब फोल्ड करेंगे तो हमें ये देखना है तावीज़ की नोक इक्वल आ जाए। तो यहाँ पे हम तावीज़ की नोक को इक्वल करके दोस्तों सिलाई लगा लेते हैं। अब देखिए हमारे यहाँ तावीज़ की नोक बिल्कुल इक्वल है। अब यहाँ पे हम दोस्तों लगाएंगे Foam Button, ठीक है। और हल्का सा हमारा यहाँ पे टेढ़ा हुआ है, हम इसको थोड़ा सा यहाँ पे इसको सेट कर लेंगे, ठीक है, खोल के सिलाई सेट कर लेंगे। लेकिन आपको Foam Button लगाने का तरीका बता देते हैं। अब ये देखिए हमारे पे ये Foam Button, अगर हम इतना लगाएंगे तो बाहर निकलेगा, तो आप इसको इतना इतना कटिंग कर लें। कटिंग करने के बाद अब देखिए मैं यहाँ से लगाना स्टार्ट कर देता हूँ। तो ये देखिए Foam Button को हमें ऐसे रखना है इक्वल, ऐसे मिला के। अब दोस्तों यहाँ पे लगाएंगे हम सिलाई, वो सिंगल बूट होगा तो एक बार में फिनिशिंग से आप सिलाई लगा लोगे। तो देखिए एक Foam Button हमारा लग चुका। अब कितनी गैपिंग में आपको लगाना है ये आप देख लें। मैं यहाँ पे जो गैपिंग है इसकी गैपिंग को दोस्तों मैं थोड़ा रखूँगा एक इंच के आसपास, क्योंकि मोटे Foam Button है तो एक इंच के आसपास की मैं गैपिंग रखने वाला हूँ इसमें। देखिए एक इंच की गैपिंग रख के मैं यहाँ पे सिलाई लगा रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों हमने यहाँ दो Foam Button लगा दिए और बिल्कुल भी परेशानी नहीं हुई, बहुत आराम से दोस्तों ये हमारे Foam Button इसमें लग जाएंगे। तो सेम आपको इसी तरीके से ऊपर तक Foam Button लगाने हैं और ये तीसरा Foam Button भी आपको हम लगा के दिखा देते हैं। तो ये देखिए दोस्तों इस तरीके से जो है हमारे तीन Foam Button लग चुके हैं। सेम इसी तरीके से दोस्तों अपने ऊपर तक Foam Button लगा लीजिए। तो देखिए दोस्तों हमने पहले ये लेस लगाई, यहाँ पे हमने तावीज़ बनाया, फिर ऊपर तक Foam Button अटैच करते हुए हम चले गए। अब आप देखेंगे कि इस जगह पे जो है कपड़ा कहीं कहीं में हमारा फालतू है, तो यहाँ पे जो भी फालतू कपड़ा आपको लगता है दोस्तों आप अपने Foam Button का फालतू कपड़े को यहाँ पे कटिंग कर लेंगे इस तरीके से। देखिए मैं कटिंग करके आपको दिखा देता हूँ। इससे क्या होगा, Foam Button तो आपका लग जाएगा, लेकिन अगर आप ये कपड़ा नहीं काटोगे ना तो लेस के यहाँ पे काफ़ी मोटा मोटा उठा उठा सा रहेगा, तो आप इसे कटिंग करके छाँट दें। तो देखिए मैंने यहाँ पे कटिंग कर दिया, ये हमारा लास्ट है। और भी चेक कर लेते हैं, जैसे यहाँ पर है इसको पूरा कटिंग कर लेंगे फिनिशिंग के साथ।
अब दोस्तों इसको ऐसे झाड़ने के बाद अब देखिए हम इसको डबल बूट हमने लगा लिया यहाँ पर, क्योंकि सिंगल बूट का काम ख़त्म हो चुका है। अब दोस्तों हम इसको ऐसे करेंगे और यहाँ पर हम लगा देंगे सिलाई। तो देखिए इसको एक बराबर ऐसे रखें और यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे दूसरी तरफ, जिससे कि फिनिशिंग में बैठ जाए। और यहाँ पे ताबीज़ भी अपना सही कर लेंगे, जैसे हल्का उन्नीस बीस लग रहा है ना आपको, इस जगह पर आप सेट कर लेंगे ताबीज़ को भी, बल इक्वल आने आएगा तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो देखिए इसको ऐसे पकड़ेंगे और यहाँ पे हम सिलाई लगा लेंगे। फिर इसको हम ऐसे घुमाएंगे, यहाँ पर भी सिलाई लगा लेंगे। और अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर सिलाई लगाएं ऊपर तक आराम से। और दोस्तों अभी आप देखेंगे, पहले धागा काट लेते हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारे जो है पट्टी लेस में जो है हमने Foam Button लगाने का तरीका आपको बता दिया और किस तरीके से लगाना है वो भी आपको इजी वे में समझा चुके हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आप अपना कोई भी गला बना सकते हैं, तो मैं यहाँ पे आपको गला बना के नहीं दिखाऊंगा, लेकिन गले बने हुए की इसकी फाइनल लुक दिखाऊंगा। आप देखेंगे कि प्लेन कुर्ती में आप लेस और Foam Button की मदद से बहुत ही अच्छा डिजाइन बना सकते हैं। तो चलिए अब आपको हम फाइनल लुक दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे सिर्फ वी नेक बना के आपको दिखाया है। आप चाहे तो यहाँ राउंड गोल गला बना लें या कोई भी गले की शेप दे सकते हैं। और आप देखेंगे गला बनाने के बाद हमारी पट्टी कुछ इस तरीके की दिखेगी, जो कि बहुत ही ज़्यादा प्यारी और खूबसूरत लग रही है। तो आपको ये नेक डिज़ाइन कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं।